नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे। तैंतीस वर्ष की महिला के हथेली का अध्ययन करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में अपना ये कार्य कर रहे हैं, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहती हैं, सफलता व प्रगति व ग्रोथ के बारे में जानना चाहती है, आगे की ज़िंदगी में क्या कुछ उन्नति या फिर क्या कुछ दिक्कतें इनको दिख रही हैं, इन सारे महत्वपूर्ण विषयों पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को हमने गहराई पूर्वक सुन लिया है, समझ लिया है, बताने का कोशिश करूंगा। जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, इन सारे विषय पर महत्वपूर्ण तरीके से बात करते हुए आपको समझाएंगे। और व्यापारिक दृष्टिकोण से सफलता को लेकर भी इनको जानना है कि व्यापार के क्या योग दिख रहे हैं, व्यापारिक दृष्टिकोण से सफलता के क्या योग दिख रहे हैं और जीवन में क्या कुछ ग्रोथ व प्रगति इनको मिलेगी, इस महत्वपूर्ण विषय पर भी इनको जानना है। तो आइए एक एक करके चीज़ों को समझते हैं। सबसे पहले अगर मैं सकारात्मकता की बात कर लूँ तो यहाँ पर जीवन रेखा बड़ी अच्छी है। अगर किसी व्यक्ति की लाइफ लाइन अच्छी हो तो जीवन में ग्रोथ को तो ये बताती ही है, जीवन में प्रगति को तो ये बताती ही है। इस केस में व्यक्ति के जीवन में ग्रोथ, प्रगति व सफलता इनको ज़रूर से देखने को मिलती है, निसंदेह। चलो पहली बात तो ये होगी। अब इसके बाद भाग्य रेखा को भी देखना अनिवार्य है, क्योंकि भाग्य रेखा की भी पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी मानी जाती है, उसको आपको देखना और समझना बिल्कुल चाहिए। तो अगर मैं भाग्य रेखा को दिखाऊँ ना तो यहाँ पर एक भाग्य रेखा नजर आ रही है बहुत आला, और एक और ऐसी भाग्य रेखा, मतलब दो दो भाग्य रेखा, एक ये भी भाग्य रेखा कई ब्रांचेस है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर एक से अधिक भाग्य रेखा हो तो ये जीवन में तरक्की को तो बताती ही है, ये जीवन में ग्रोथ को भी बताती है। इस केस में व्यक्ति के जीवन में ग्रोथ होता है, तरक्की होती है, प्रगति होती है, सफलता ये व्यक्ति प्राप्त करते हैं, जीवन पर आगे बढ़ते हैं, नो डाउट। तो ग्रोथ, प्रगति व सफलता को लेकर ये एक महत्वपूर्ण इंडिकेशन है। ये एक महत्वपूर्ण इंडिकेशन है जो कि आपको जीवन में आगे बढ़ाएगा। भाग्य रेखा एक से अधिक हो तो फिर समझ लो कि आपके ज़िंदगी में तरक्की तय है, आपके ज़िंदगी में प्रगति तय है, आपके ज़िंदगी में भाग्योदय तय है, आप जीवन पर आगे बढ़ते हैं, आप जीवन पर ग्रोथ को प्राप्त करते हैं, नो डाउट। अब सूर्य रेखा तो आपके गुण का परिचय कराती है, तो सकारात्मकता में सूर्य रेखा का भी बड़ा महत्व होता है। अगर सूर्य रेखा किसी व्यक्ति के हाथ पर अच्छी हो तो अच्छी सकारात्मकताओं को बताती है, जीवन पर अच्छे ग्रोथ को बताती है, अपने दम पर बढ़ने की स्थिति को बताती है, अपने दम पर ग्रोथ करने की स्थिति को बताती है। तो डेफिनेटली आप अपने दम पर जीवन में ग्रोथ करते हैं, डेफिनेटली अपने दम पर आप जीवन में प्रगति व सफलता को प्राप्त जरूर करते हैं, एकदम रियलिटी है।
चलिए अब यहाँ पर आप देखो और पॉजिटिविटी, अभी तैंतीस वर्ष की आई है उस पर भी बात करेंगे। ये कुछ स्क्वायर साइन बन रहे हैं, आगे भी भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक चल रही है, तो भाग्य रेखा में तो कोई कमी नहीं है। प्लेनेटरी कंडीशंस अच्छे हैं, तो राजयोग कारक स्थिति है। इस केस में व्यक्ति का जीवन कंफर्टेबिलिटी के साथ जरूर बीतता है, व्यक्ति अपने जीवन में कंफर्ट को जरूर बताते हैं, व्यक्ति के जीवन में कंफर्ट ज़रूर से बना रहता है। चलिए ये तो होगी पॉजिटिविटी। अब हम बात करते हैं नेगेटिविटी पर, क्योंकि नेगेटिव चीज़ को समझना और जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने अपने नेगेटिव चीज़ के लिए वर्क नहीं किया तो कहीं ना कहीं जीवन पर तनाव बना रहेगा, कहीं ना कहीं जीवन पर दिक्कतें बनी रहेंगी। तो अब नेगेटिविटी क्या है उसको देखना है और व्यापारिक दृष्टिकोण से क्या कामयाबी व सफलता उस पर विचार करना है। ये व्यापार कर रही है तो अब इनके हाथ पर ना व्यापार की रेखा बहुत सुगठित और सुडौल नहीं है। मतलब जितना ज़्यादा कामयाबी आपको व्यापार में मिल जाना चाहिए या जितना ज़्यादा कामयाबी की आप व्यापारिक दृष्टिकोण से उम्मीद रख रही हैं, उस प्रकार की कामयाबी में काफ़ी दिक्कतों का आपको सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि व्यापार की रेखा अगर नहीं हो तो कामयाबी को लेकर ये दिक्कतों का सामना जरूर कराती है, कामयाबी को लेकर परेशानियों को ये ज़रूर दिखाती है। व्यक्ति के जीवन में परेशानी कामयाबी को लेकर ज़रूर से आ सकती है, नो डाउट। चलिए पहली बात तो ये। दूसरी बात, माइंड रेखा में थोड़े फ्लक्चुएशंस है, मानसिक रूप से थोड़ा सा तनावग्रस्त रहेंगी आप, मानसिक रूप में थोड़ा सा टेंशन ज़्यादा लेंगे, दिमाग ज़्यादा चिंतित रहता है। इसके बाद डिस्टर्ब शुक्र वाला है, मूड स्विंग थोड़ा ज़्यादा होता है, तो फ्लक्चुएशंस की स्थिति भी बनी रहती है। दिमागी तौर पर कुछ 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 फ्लक्चुएशन जीवन पर ज़रूर आप फेस करती हैं, ज़रूर बने रहते हैं, नो डाउट। ये होगी दूसरी बात। अगर मैं तीसरी और नेगेटिविटी मुझे कोई खास आपके हाथ पर नज़र आ नहीं रही है तो उसको लेकर आपको चिंतित रहना भी नहीं है। अभी मैं आपको दिखाऊं तो ये मस्तिष्क रेखा, ये जीवन रेखा, हाईली इंडिपेंडेंट है आप, त्रिभुजाकार नुमा आकृति है, जीवन पर ग्रोथ को बताती है। प्रोग्रेस लाइन था, जीवन में ग्रोथ हुआ, प्रोग्रेस हुई, थोड़े बहुत ही टेंशन के लाइन है। हाँ, थोड़ा टेंशन चलेगा पैंतीस वर्ष तक। अगर राहु रेखा आपके हाथ पर हो डेफिनेटली तो आपके जीवन में टेंशन चलते हैं, जीवन में नकारात्मकताएं चलती हैं। आगे भी कंटिन्यू प्रगति की रेखा है, जीवन रेखा बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो लाइफ में ग्रोथ, प्रगति व सफलता को बता रही है। मंगल रेखा भी शानदार है, लग्जरियस लाइफ के योग बने हैं, नो डाउट। मनी मैनेजमेंट की लाइंस बहुत ज़्यादा अच्छी है, जीवन पर धन आता ही है। थोड़े बहुत टेंशन की लाइन है, शुक्र बढ़िया है, मंगल अच्छा है, कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। ट्रायंगल से जो नेगेटिविटी दूर कर रही है, हाँ थोड़ा सोचते ज़्यादा है, शुक्र मंगल बढ़िया है, जीवन अच्छा बीतता है, गजब का थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, डिजायर्स के अच्छे लाना महत्वाकांक्षी है, गजब का थंब है, व्यक्तित्व शानदार, समझदारी का लोभ काफ़ी अच्छी समझदार है, फिंगर पर करी रेखा इंडिकेट करे दिल की बड़ी अच्छी है। थोड़े इंट्रोवर्ट है, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं है। टिंड कर अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर फ़र्स्ट बैलेंस तक है। तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत ज़्यादा प्रबल है, वाकपटुता बड़ी अच्छी होती है। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर कुछ स्क्वायर्स बने हैं, तो कहीं ना कहीं जीवन पर स्टेबिलिटी रहती है। बत्तीस वर्ष के बाद जीवन अच्छा बीतता है, बत्तीस वर्ष के बाद जीवन पर ग्रोथ बना रहता है, प्रगति बनी रहती है, सफलता होता है, नो डाउट। सेटलमेंट के योग मुझे नजर आ रहे थे। परोपकारी रेखा सबके लिए करना चाहती है। माइंड रेखा अच्छी, थोड़े फ्लक्चुएशन से सामान्य है, सामान्य भावुकता, आगे की भी हृदय रेखा बढ़िया, विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाली, बैलेंस अच्छा है। डिस्टर्ब शुक्र वाले थोड़ा मूड स्विंग होता है, बट भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक है। ये थोड़े मूड स्विंग को बताते हैं, दिमाग में फ्लक्चुएशंस बने रहते हैं। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, गजब की सूर्य रेखा बेहतरीन है। यहाँ से भी आपके स्क्वायर्स हैं जो कि लगभग छत्तीस वर्ष के बाद ज़्यादा बेनिफिट, तैंतीस से लेकर छत्तीस वर्ष के बीच में ना थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत प्रॉब्लम से जरूर फेस करना पड़ता है, नो डाउट। बाकी दो विवाह रेखा है, हालांकि जब दो विवाह रेखा हो तो पहले विवाह में कोई दिक्कत होती है, ये पहला एक्सपेक्ट है। अगर आपके हस्बैंड के हाथ पर भी दो विवाह रेखा होगी तो ये दोष ज़्यादा टिकेगा नहीं, ये दोष बिल्कुल समाप्त हो जाएगा। इस दोष को लेकर बिल्कुल भी आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जब विवाह रेखा एक से अधिक हो और एक विवाह रेखा का समय निकल गया हो ना, तो फिर ज़्यादा टेंशन नहीं होता है। और हाँ, कभी कभार ये दो विवाह रेखा दो शादी को भी बता देता है, तो इसके लिए कुछ ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। इसके लिए कुंडली का वेरिफिकेशन होता है और अपने हस्बैंड का हाथ देख लीजिएगा, अगर उनके हाथ पर दो हुआ तो बिल्कुल ये दोष का कोई भी साइड इफेक्ट आपके जीवन पर नहीं आएगा। दोनों मंगल बढ़िया, एनर्जेटिक, पराक्रमी और समर्पित है। भाग्य रेखा एक से अधिक है तो भाग्य की धनी है। ये कुछ यात्राओं की रेखा है, जीवन पर यात्राएं बनी रहती हैं। चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।